IPL 2021 सस्पेंड होने के बाद सुरेश रैना का छलका दर्द दे दिया है बड़ा बयान। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube channel S K sport के और नए वीडियो में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आखिरकार IPL सस्पेंड होने के बाद सुरेश रैना ने क्या बड़ा बयान दिया। तो दोस्तों, पूरी जानकारी लेने के लिए वीडियो में लास्ट तक बने रहें और अगर आप भी सुरेश रैना का इस विस्फोटक बल्लेबाज मानते हैं तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों, कोरोना वायरस के बढ़ते प्रकोप के चलते IPL का सीजन स्थगित कर दिया गया है। बायो बबल में रहने के बावजूद कई खिलाड़ी और स्टाफ को कोरोना के चपेट में आ गए थे, जिसके चलते बीसीसीआई ने IPL को स्थगित कर दिया है। देश भर में कोरोना के बढ़ते मामलों पर अब Csk के भरोसेमंद बल्लेबाज सुरेश रैना ने बड़ा रिएक्ट किया है। सुरेश रैना ने ट्वीट कर लिखा है कि अब यह मजाक नहीं है, इतने सारे जीवन दांव पर लगे हुए हैं। मैंने अपने जीवन में इतना असहाय कभी महसूस नहीं किया है। चाहे हम कितना भी मदद करना चाहें, लेकिन हम सचमुच संसाधनों की कमी से जूझ रहे हैं। इस देश का हर एक व्यक्ति जीवन बचाने के लिए एक दूसरे के साथ खड़ा है, इसके लिए यह सलाम का हकदार है। सुरेश रैना द्वारा किए गए इस ट्वीट में उनका दर्द साफ झलक रहा है। महसूस हो रहा है कि इस वक्त भारत की स्थिति कोरोना वायरस के चलते काफी खराब हो गई है। इस समय भारत कोरोना की दूसरी लहर का सामना कर रहा है। ज्यादातर शहरों में लॉकडाउन लग चुका है, वहीं अस्पतालों में मरीज भरे हुए हैं। बता दें कि केकेआर के टीम के खिलाड़ी अरुण चक्रवर्ती और संदीप वारियर्स को कोरोना संक्रमित पाए जाने के बाद IPL में हड़कंप मच गया था। इसके बाद मामला यहीं नहीं रुका और Csk के खेमे में भी कोरोना की खबरें सामने आई। हैदराबाद के विकेटकीपर बल्लेबाज रिद्धिमान साहा के अलावा दिल्ली कैपिटल्स के अमित शाह को भी कोरोना पॉजिटिव पाया गया। तो दोस्तों, आज की अपडेट में बस इतना ही। क्या सुरेश रैना का यह दर्द और बयान सही है या नहीं, आप अपनी महत्वपूर्ण राय हमें नीचे comment सेक्शन में जरूर बताएं। और वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलें और क्रिकेट जगत की हर जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, आज की अपडेट में बस इतना ही। मिलता है नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।